चलिए
हेलो दोस्तों, वीवर आप देख रहे होंगे एशिया टेलीकॉम में। आज सुबह से हमारी क्लास चल रही है और ग्यारह बजे का टाइम हो गया, दस मिनट बाकी है ग्यारह बजने में। सुबह से कंटिन्यू क्लास चल रही है। आज हमारी क्लास रही है charging I C, sound I C, audio I C का चार्जिंग आईसी और
audio मेन इस क्लास थी हमारी ऑडियो आईसी की।
मेन क्लास ऑडियो आईसी की थी आज। कहाँ से कहाँ सप्लाई जाती है, कै, कैसे कैसे लाइन जाती है, सारा कुछ आज उसे लाइनों को ट्रेस किया ऑडियो आईसी की। और उसके बाद में हमने उसे फिर सीपीयू को रिवॉल्व करके लगाया, ऑन सेट से निकाला। सीपीयू की तो कंटिन्यू क्लास रिवॉल्विंग चली रही है, कंटिन्यू रोज़ाना डेली कर ही रहे हैं सीपीयू वगैरह। और सभी देखने वालों को स्वागत है Asia Telecom।
So hi, I am Himanshu Upadhyay, मैं यहीं लोकल से हूँ। तो आज हमारी क्लास का छठवां दिन था, जो कि आज हमने सीखा कि एयर रिसीवर और रिंगर की सप्लाई कहाँ से कहाँ जाती है, उसमें कितना वोल्टेज आता है, कितना जी आर आता है, इसकी सप्लाई कैसे बाईपास करते हैं। रिंगर अगर कोई रिंगर आईसी अगर जैसे नहीं मिल रही है किसी भी मॉडल की, ऐसा कोई मॉडल है जिसकी रिंगर आईसी नहीं मिल रही, तो हम उस रिंगर आईसी को बाईपास भी कर चुके हैं। इसको बाईपास कैसे करते हैं ये भी हमें पता है, किसमें कितना जी आर आता है, एयर रिसीवर में कितना जी आर आना चाहिए, कितना वोल्टेज आना चाहिए, रिंगर में कितना जी आर आना चाहिए, कितना वोल्टेज आना चाहिए, सब कुछ हमें एक एक बहुत डिटेल से बताया गया है और प्रैक्टिकल बताया गया है। एक एक चीज़ को ट्रेसिंग कराई गई है कि ये ये लाइन यहाँ से कहाँ जाएगी, सी पी यू में जाएगी, पावर आईसी में जाएगी, चार्जिंग आईसी में जाएगी, कौन सी लाइन कहाँ जाएगी, सब एकदम बहुत ईजी तरीके से ट्रैकिंग करके बताया गया है। बहुत बहुत बेहतरीन तरीके से एकदम बहुत अच्छे से बताया गया, इतने अच्छे से बताया गया कि एक एक चीज़ एकदम माइंड में सेट हो गई है। तो आप कोई भी मॉडल हो, कोई भी आप मॉडल उठा के आप दे दो हमें, हम एयर एयर रिसीवर हमारा और रिंगर की लाइन एकदम बहुत ईजी तरीके से ट्रेस कर लेंगे कि फॉल्ट कहाँ से है, सी पी यू से है कि पावर आईसी से है कि अपने रिंगर आईसी से, कहाँ से, हम एकदम बहुत नॉर्मल तरीके से बता सकते हैं, जो कि आप नहीं बता सकते, क्योंकि आपको तो ये पता है यूट्यूब में देखे सबसे पहले क्या किया, स्पीकर का फॉल्ट आया, कस्टमर ने बोला भैया हमारा स्पीकर नहीं हो रहा, सबसे चेंज कर दिया भाई, हो रहा तो ठीक है, नहीं यूट्यूब में देखे कहीं वैसा हीट वीट मार दिया हुआ तो ठीक है, नहीं वापस हम वापस नहीं करेंगे। हमें ऐसी टेक्निक मिली है पहली चीज कि वापस करने थोड़ी आए यहाँ पे सीखने भाई, अगर फोन को वापस ही करना तो सीखना क्यों। तो हम उस पोजीशन का सीख रहे हैं कि अगर एक बार कस्टमर आ गया तो वो कस्टमर को बनाकर ही देंगे। सीधी सी बात है, जो भी फॉल्ट आएगा एयर रिंगर का आएगा उसे सॉर्ट आउट करके देंगे, कैसे भी हो, कहीं का भी फॉल्ट हो, सी पी यू का हो, एम एम सी का हो, पावर आईसी का हो, ऑडियो जैक का हो, कहीं का भी एकदम फॉल्ट एकदम क्लियर करके देंगे हम। तो बहुत बेहतरीन तरीके से समझाया गया है भाई, Asia Telecom in the best institute. So thank you so much हमारे एम डी सर को, thank you so much हमारे देव सर को, और thank you
अच्छा ये बताओ Himanshu, अगर कोई अगर आना चाहता है तो अभी सोचना चाहिए कि एडमिशन लेना चाहिए?
सर. सोचना तो चाहिए ही नहीं, अगर कोई आना चाहता है, स्पेशली मैं बता दूं आप लोगों को, अगर कोई आना चाहता है तो सोचो मत भाई, सीरियस बोल रहा हूं मैं, सोचो मत, डायरेक्ट हमारे एम डी सर को या देव सर को कॉल करो और बोलो सर मुझे सीट बुक करनी है।
कुछ मत पूछो, सीधा बोलो सर मुझे सीट बुक करनी है, बताइए कब आना है। सीट बुक तो आज ही कर लो। अगर आज आप देख रहे हैं मुझे तो आज से कल मत करो कि यार कल कर लूंगा, यार आज ही कर लो, बुक तो कर ही लो सीट, क्योंकि वैसे भी हमारे पास तो ऑलरेडी बहुत सारे फोन आते हैं, हमारे एम डी सर पास, देव सर पास रोज फोन आते हैं, सर मुझे कर लीजिए। मैं एक तो हम दूसरे इंस्टीट्यूट के बच्चों को ज़्यादा लेते नहीं है, हमें चाहिए फ्रेश एकदम एकदम जो मेहनत करने वाला हो, कुछ सात बजे से बारह बजे तक बैठने की उसमें दम हो, पावर हो, तब यहाँ इंस्टीट्यूट में आना भाई, सीधी सी बात तो यही है। तो बहुत मजा आएगा, बाकी आपको बोरियत महसूस नहीं होगी। ये चीज़ मैं आपको साफ तौर पे बता दूं कि आप सोचो सात बजे से ग्यारह बजे तक, दस बजे तक बैठोगे तो बोर हो जाओगे, नहीं भाई इतना मजा आएगा ना कि आपको लगेगा सर एक घंटे और क्लास लगा लीजिए प्लीज। तो सर को मजबूरन बोलना पड़ेगा अरे अब जाओ भाई जाओ, जबरदस्ती उनको भगाना पड़ेगा कि जाओ अब सुबह आना भी है, ऐसा करना पड़ता है। सीरियस में अभी तकरीबन फिक्स ग्यारह बजने को दस मिनट बाकी है और अभी दो घंटे भी क्लास लग जाएगी तो कोई फर्क नहीं पड़ता। सब लोग एकदम इंतजार में खड़े हैं, क्या करना है, रूम जाना है, बढ़िया आराम से जाएंगे रूम, जब भी छुट्टी होगी आराम से रूम जाएंगे, जो आज पढ़ाया गया उसे प्रैक्टिकल लिखेंगे दोबारा, एक तो रफ में लिखते ही हैं, प्रैक्टिकल लिखेंगे, समझेंगे, जो डाउट आएंगे सुबह क्लियर करेंगे। हमारे सर तो ऑलवेज बताते ही रहते हैं, जो भी डाउट है, जो भी फॉल्ट है, यहाँ बिठा लेंगे यहाँ और बोलेंगे अब तू कर, ऑनलाइन एकदम सारे एल सी डी लगी हुई है, अब तू कर, कैसे नहीं होगा भाई, बिल्कुल होगा। So thank you so much, आइए भाई आइए, बिल्कुल देर मत कीजिए। Thank you so much हमारे एम डी सर, देव सर और Asia Telecom, thank you so much.
So अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम इसहाक है। So I am not going to say anything a lot of today's work. Basically मैं आप लोगों को यही कहूँगा कि एक समझदार इंसान के लिए इशारे ही काफ़ी होते हैं समझने के लिए। तो आज मैं आप सबको कहता हूँ कि आज हमने जो चीज़ सीखा है उसको कहने के बाद, उसको उसको समझने के बाद, उसे सीखने के बाद मैं ये कहूँगा कि we are not being any kind of technicians, we are on our way to be an engineer. So मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि हम इंजीनियर्स इसलिए बनने जा रहे हैं क्योंकि हम ये नहीं सीख रहे हैं कि किसी भी आई सी को उठा करके लगाया कैसे जाता है, किसी भी आई सी को रिवॉल्व कैसे किया जाता है, किसी आई सी को आ, आ, फिर से रिप्लेस कैसे किया जाता है। ये छोटी मोटी बातें हैं जो चीज़ हमने सिर्फ दो दिन में सीख ली हैं। अभी हम ये चीज़ सीख रहे हैं कि किसी भी आई सी को बाईपास कैसे किया जाता है। लोग आज के डेट में इंस्टीट्यूट में एक एक महीने के बाद अपने बच्चों को रिवॉल्विंग करना सिखाते हैं और हमारे टीचर्स हैं जो हमें ये बताते हैं कि कोई अगर आई सी आपकी ख़राब हो जाती है, कोई चिप अगर आपकी ख़राब हो जाती है तो हम उसे रिफिक्स करने के अलावा हम उसे किस तरीके से बाईपास कर सकते हैं। देव सर की जो नॉलेज है वो हमें इस तरीके से ट्रांसफ़र हो रही है जैसे मानिए कि एक पेड़ में जिस तरीके से हम पानी डालते हैं और उसमें फल लगना शुरू हो जाते हैं, उसी तरीके से हमारे दिमाग का हाल है। तो आपसे मैं कुछ ज़्यादा नहीं कहना चाहता हूँ, ये सारी चीज़ें आपको तभी तो समझ में आएंगी जब आप आकर के एशिया टेलीकॉम को ज्वाइन करेंगे। और हमें जो कहते हैं कि हमें ये सब बोलने के लिए पैसे मिलते हैं, तो प्लीज़ बेफिजूल की बातें खर्च करना बंद करिए।
आपको अगर कुछ चीज़ काम आएगा तो वो है आपका नॉलेज, आपका दिमाग, वही आपको आगे लेकर के जाएगा। Please come and join Asia Telecom. और in the end I would like to say and I would like to thank Dev sir and M D sir, जो हमारे इतने बेहतरीन टीचर्स हैं, जो अगर हमें एक चीज़ अगर बता देते हैं तो हमारी मजाल नहीं, हमारे दिमाग की इतनी मजाल नहीं कि हमारे दिमाग से उतर जाए। सो प्लीज़ आइए और सीखिए। Thank you Asia Telecom, thank you Dev sir.
Nepali में बोल दो।
मेरा नाम है सुनील शर्मा। आज हमारी क्लास थी ऑडियो आईसी के। आज एशिया टेलीकॉम में आज हमारा क्लास था ऑडियो आईसी की क्या, और ऑडियो आईसी और रिसीवर की। रिसीवर कहाँ पे कहाँ जाती है, कहाँ से कहाँ जाती है और क्या क्या कंपोनेंट्स लगते हैं उसमें और कैसे बाईपास करते हैं। ये क्लास तो होती रहती है कि ये, ये करो वो करो, तो बाईपास कैसे करते हैं वो सबसे बड़ी बात है। ऑडियो आईसी हमारे पास ऑडियो आईसी नहीं मिली तो कैसे कैसे जंपर कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, उसको कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं, इसकी क्लास थी आज। और देव सर ने सब एकदम ज़बरदस्त थ्योरी क्लास दे दी और एमडी सर ने उसका इधर थ्योरी क्लास उधर है और प्रैक्टिकल क्लास इधर है। प्रैक्टिकल क्लास में आके एक है वो जंपर भी करके देखा है भी है। दूसरा एक ऑडियो आईसी नहीं मिला तो दूसरा ऑडियो आईसी कैसे लगाना है, हाँ circuit मॉडिफाई कैसे करना है, circuit मॉडिफाई में क्या क्या लगती है, कहाँ पर कौन कौन वोल्टेज कहाँ पर जाती है, क्या चेक करना है, और सीपीयू एम कौन सा है तो कौन कौन लगती है, कौन सा है तो कौन लगती है, एम टी के तो एक आईसी लगती है और क्वालकॉम है तो एक लगती है, ऐसे बताए। Thank you Asia Telecom, thank you M D sir, thank you Dev sir.
Hello दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद ज़ियाउल है, मैं चेन्नई से हूँ। आज हमारा एशिया टेलीकॉम में छठा दिन था और आज हमारा ऑडियो सेक्शन का क्लास था और वो काफ़ी बेहतरीन तरीके से हमें सिखाया गया, शुरू से लेकर के अंत तक करके कि कैसे क्या करना है, नहीं करना है। अगर कोई सी भी आईसी हमें नहीं मिल रही है तो कैसे उसको मॉडिफाई करना है, किस तरीके से लगाना है, ये हर एक तरीका हमें सिखाया गया। और उसके बाद फिर थ्योरी में हमें सब कुछ बताया गया। फिर यहाँ पे हमें प्रैक्टिकल में भी पूरा करके दिखाया गया और हमने किया और सक्सेसफुल तरीके से किया। और हर एक लाइन कहाँ से शुरू हुई है, कहाँ पे एंड हो रही है, पूरा एक एक करके हमें पूरा सही से बताया गया है यहाँ पे। और वो हम आज पूरी तरीके से समझ में आ गया और हमने ट्राई भी करके देखा, वो भी पूरा सक्सेसफुल रहा। तो अगर आप लोग भी आना चाहते हो तो आ सकते हो बिंदास। और ये यहाँ पे आओगे तो पूरा पैसा वसूल है। यहाँ पे तुम आओगे कभी भी तो ऐसा दो दिन में ही तुम्हें लगेगा कि मेरा पैसा वसूल हो गया। तो इस तरीके से अभी तो बहुत सारा टाइम बाकी है हम लोगों का। अभी आज तो छठा दिन ही हुआ है, छठे दिन में हमें लगता है कि पूरा हम कंप्लीट हो चुके हैं। बाकी पता नहीं आएगा कितना और हमें जानकारी नॉलेज मिलेगा। तो अगर आप लोग आना चाहते हो तो बिंदास आ सकते हो। यहाँ पे आओगे तो पैसा वसूल करके जाओगे आप लोग। तो thank you Dev sir, thank you Asia Telecom, thank you M D sir.
हेलो, आ, मेरा नाम नरोत्तम है, मैं भूटान से हूँ। हमारे यहाँ आज था फिफ्थ डे जो ऑडियो की सेक्शन था। इसमें आज हमने सीखा कि ऑडियो में जो रिसीवर और स्पीकर होता है उसको आ, कैसे चेक करें और उसमें क्या कितना वैल्यू आए तो वो फॉल्टी है और क्या कितना वैल्यू आए तो वो फंक्शनल है। उसके बाद हमने सीखा कि ऑडियो आईसी को अगर कोई दो तीन तरीके का सी सीपीयू होगा, कोई क्वालकॉम होगा, कोई एमटीके होगा, कोई सैमसंग का होगा, तो उसको क्या नाम से बुलाया जाएगा। और उसके बाद हमने थ्योरी क्लास में ये भी सीखा कि ऑडियो को डीएसओ से कैसे चेक करें और उस वही जो थ्योरी में सिखाया वही प्रैक्टिकल में हमने आ, वो प्रैक्टिकली करके भी देखा। और एक सिंपल सी बात, ये नॉर्मल ऑक्सिलरी जो केबल है इससे हमने आ, जो ऑडियो आईसी है उसको सिग्नल का लाइन है जो उसको बिना डीएसओ के बाईपास करके साउंड बजा के देखा है।
सिग्नल का लाइन सिग्नल उसको हमने बिना डीएसओ के चेक
तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। ये मेरे लिए फर्स्ट टाइम एक एक्सपीरियंस है लाइफ टाइम के लिए और ये इससे बहुत आसानी से हम चेक भी कर सकते हैं। अगर हमारे पास मान लीजिए कि कुछ डीएसओ वगैरह नहीं है, डीएसओ नहीं है, तो दूसरे तरीका भी होता है कि हम ऑडियो को चेक कर पाएंगे। So thank you S C Telecom, thank you Dev sir, thank you M D sir.
Next.
Hello, मेरा नाम आज़ाद है और मैं UP मुजफ्फरनगर से हूँ। आज जो हमारे देव सर ने हमें प्रैक्टिकल थ्योरी में पढ़ाया है वो ऑडियो की क्लास थी। आज हमने पहले बहुत अच्छी तरीके से समझा थ्योरी में, प्रैक्टिकल फिर हमारे एमडी सर ने हमें करके दिखाया और फिर हमने किया तो हमारा सक्सेसफुल हो गया और बहुत ही अच्छे तरीके से हमारे ऑडियो की क्लास ली गई है। बाद में हमने C P U M M C phone phone में से उतार के दोबारे रिवॉल्व करके दोबारे लगाई है, तो वो भी हमारा सक्सेसफुल हुआ है। Thank you Asia Telecom, thank you Dev sir, thank you M D sir.
हम राशिद हैं, मैं मुजफ्फरनगर से हूँ। आज हमारी क्लास थी रिंगर आईसी की, एयर स्पीकर की, जो लाइनें लाइनें के बारे में बताया गया है, कहाँ से क्या लाइन आएगी, सीपीयू से आएगी, कितने जी आर आवे, कितने वैल्यू चाहिए, कितने वोल्ट चाहिए। और और हमने सीखा है आज ऑडियो आईसी को मॉडिफाई करना, मॉडिफाई का मतलब कोई आईसी हमारे मोबाइल की गुम गई है, वो आईसी हमें मिल नहीं रही है, उस आईसी को दूसरी छोटी दूसरे मोबाइल में से निकाल कर उसे मॉडिफाई करके उसमें रिंगर बजाना। आज हमारी ये क्लास थी। Thank you Dev sir.
तो मैं मुजफ्फरनगर यू पी से रहने रहने वाला हूँ। तो आज हमारी जो थ्योरी क्लास हुई थी उसमें ऑडियो आईसी के बारे में समझाया गया था, तो बहुत अच्छा नॉलेज मिला। और जो एमडी सर ने हमें बताया उसके बारे में, पहले एमडी सर ने किया प्रैक्टिकल, फिर कराया, फिर हमने किया। और जो ऑडियो ऐसी होती है वो मतलब कि कहीं नहीं मिल पाती, उसे हमने बाईपास करना भी सीखा है। तो बहुत अच्छा नॉलेज मिला भाई। कुछ सोचो मत, ऐसा टेलीकॉम पे आओ बेधड़क बेझिझक होके, बहुत अच्छा नॉलेज मिलेगा। आज हमारी क्लास को हो गए थे छः दिन, छठी क्लास थी आज, मतलब बहुत अच्छा नॉलेज मिला। हर कोई नहीं कर सकता इस तरह बाईपास करना भाई। अगर हमारी आईसी खो गई है, मिल नहीं रही है, बन पा नहीं रही, तो हमने उसे बाईपास करना सीखा आज। Thank you M D sir, thank you Dev sir.
अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम शेख शहजाद है। आज एशिया टेलीकॉम इंस्टीट्यूट में आज छठा दिन है और आज हमारा सब्जेक्ट था ऑडियो सेक्शन। तो पहले सुबह ही आते हुए हमारा थियरी था, तो थियरी में ऑडियो सेक्शन था। ऑडियो सेक्शन में हमको ऑडियो जब प्रॉब्लम आता है तो उसको किस तरीके से चेक किया जाता है, कहाँ से स्टार्ट करना है चेक करना, किस तरीके से चेक करना है, वो सब हमको अच्छे से समझाया है। और उसके अंदर कितने यानी जो सी पी यू होते हैं, क्वालकॉम, मीडियाटेक, सैमसंग, उसको अलग अलग तरीके से उसको चेक किया जाता है। उसके अंदर अलग अलग लाइनें होती है, उसको कैसे ट्रैक किया जाता है। और नए फ़ोन जो है फाइव जी फोर जी है, फाइव जी है, उसके अंदर I D P A और स्मार्ट पी ए कैसे बाईपास किया जाता है वो हमको अच्छे से बताया गया हुआ है। और हमसे उसके बाद प्रैक्टिकल कराया भी है और हमने किया भी है। हम हंड्रेड परसेंट उसमें सक्सेस हुए हैं। इनके हर एक जो सब्जेक्ट होते हैं अलग अलग अलग, उसमें बहुत इजी और समझ में आ जाए सबको, इस तरीके से समझाते हैं और इस तरीके से इनके पास फॉर्मूले होते हैं। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि आपको भी ये चीज़ में इंटरेस्ट है मोबाइल के फील्ड में आके मोबाइल किस तरीके से फिक्स किया जाता है, किस तरीके से टेक्निक से उसको फिक्स करके शॉर्ट टाइम में कस्टमर को दे देना है, आपको ये सब सीखना है तो एक ही जगह है कि एशिया टेलीकॉम।
आप यहीं पे आके आप ये सब चीज़ें सीख सकते हो एकदम इजी। और आप कहीं और जगह जाएंगे आपको पता नहीं कितना टाइम में आपको आएगा नहीं आएगा, लेकिन मैं तो ये आपको कह रहा हूँ कि मेरा छठा दिन है, मुझे हर चीज़ कैसे इजीली करके देना है, आपका कस्टमर का और आपका खुद का टाइम ख़राब ना हो। शॉर्ट टाइम में आप बना के आप अपना टाइम भी बचाओ और कस्टमर को भी टाइम बचाओ, फ़ोन दो। तो ट्रिक से यहाँ पे सब समझाया जाता है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि आप इंटरेस्ट हो इस लाइन में तो आप एशिया टेलीकॉम ज्वाइन करो।
देव सर के साथ थ्योरिकल क्लास थी, ऑडियो सेक्शन का था। लेटेस्ट फ़ोन और ओल्ड जो फोर जी फ़ोन है उनके बारे में जानकारी मिली, ऑडियो और स्मार्ट ऑडियो पे लिए उसमें circuit को समझे, फिर उसको मॉडिफाई करना सिखाए, न्यू circuit की जानकारी मिली और उसमें कैसा स्मार्ट पीओ में कैसे circuit बनता है, कितनी लाइन आती हैं। फिर उसमें स्मार्ट पीए के बाद ऑडियो सेक्शन का जो काम चल रहा था,
Audio P A, smart P A, उसको कैसे circuit मॉडिफाई करना है,
smart PA मॉडिफाई करना सिखाए हमको, उसकी पूरे ट्रेसिंग करना सिखाए, फिर उसमें कितना वोल्टेज आना है, कितना क्या आना है, कितना फ्रिक्वेंसी आना है, फिर फ्रिक्वेंसी को कैसे डीसो से चेक करते हैं, डीसो नहीं भी है तो उसको वाईफाई कैसे वाईफाई बाईपास कैसे किया जाता है वो भी जानकारी दिए गए।
बाईपास।
जिसके पास डीएसओ नहीं भी है तो भी वो काम कर सकता है।
नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम नीरज शर्मा है और आज मेरा थ्योरी में ईयर स्पीकर और रिंगर का क्लास था, जिसमें देव सर ने इतने आसान तरीके से इतने डिटेल से बताया, जिसकी हर लाइनें मुझे कंठस्थ है, पूरी तरह से याद हो गई है। और <clears throat> ऐसा ही <clears throat> और भी आगे देखते हैं कितना नॉलेज मिलता है। बहुत आसान तरीका, एकदम आसान तरीका और डीप नॉलेज यहीं पे मिलता है और कहीं मिलने वाला नहीं है मेरे ख्याल से। मैं तो बहुत वीडियो देखा इधर उधर यूट्यूब का, इस इंस्टीट्यूट का, उस इंस्टीट्यूट का, लेकिन मुझे अच्छा लगा और बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आकर, बहुत नॉलेज मिला मुझे। यहाँ पर circuit को मॉडिफिकेशन कैसे किया जाता है ये भी बताया जाता है, बाईपास कैसे किया जाता है ये भी बताया जाता है, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। अगर मेरे पास ऐसी ना हो तो मैं क्या करूं, इसका भी मॉडिफिकेशन मुझे कैसे करना है, बाईपास कैसे करना है, ये सब मुझे बताया गया। और प्लस पॉइंट ये है कि डेली सीपीयू रिवॉल्व कराया जाता है, चालू फ़ोन से निकाल चालू फ़ोन से निकाल कर लगाते हैं, चालू करके देखते हैं।
रिवॉल्व करते हो या चालू फोन से चालू करते हो?
एक बार में नहीं होता है, दो बार, दो बार नहीं, चार बार, जितने बार में हो उतना बार करते हैं। ये सब बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ आकर। धन्यवाद देव सर, धन्यवाद एशिया टेलीकॉम।
तो होता है।
मेरा नाम विजय बावने है, मैं महाराष्ट्र से हूँ। आज मैंने आइडियो या आइडियो की आईसी कैसे मॉडिफाई करना है और जिस मोबाइल की आईसी नहीं होगी उसको कैसे मॉडिफाई करना है और उसकी एक एक ट्रैक हमको आज देव सर ने बताया है। देव सर ने आज हमको बताया है आइडियो आइडियो आईसी को कैसे एम्पलीफाई करें और कैसे उसको मॉडिफिकेशन बनाए। कोई भी मोबाइल की जब आईसी नहीं होती तो उस वो तो दूसरे मोबाइल से आईसी निकालकर उसकी मॉडिफिकेशन कैसे किया जाए, ये आज हमको देव सर ने बताया है। Thank you Asia Telecom, thank you Dev sir.
Hello, good evening sir. मैं महाराष्ट्र से हूँ, राजेंद्र पोरे। मैं दस साल से पहले से काम कर रहा था मोबाइल में, लेकिन एडो पी ए एडो ऐसे से रिंगर नॉर्मल पी ए और स्मार्ट पी ए आज इधर ऐसा पढ़ा पढ़ा दिया पढ़ा दिया कि बाईपास कर कैसे करते हैं सब कुछ। मैंने भी दो पीस लाया है, मेरे इधर आईसी मिला ही नहीं हो, इधर ये बाईपास करके जाएंगे। पढ़ाने के तरीका इतना अच्छा है कि तुरंत समझ में आता है।
हेलो दोस्तों, आज मेरा क्लास का
आइडिया सेक्शन
रिसीवर और ऑडियो सेक्शन का क्लास था और मैंने आज ऐसे ऐसे ज्ञान हासिल कर ली जो कभी नहीं थी। ऑडियो आईसी का स्मार्ट पिया होता है, नॉर्मल पिया होता है, मेरे को कभी मालूम ही नहीं था। तो ये सब आज देव सर के क्लास में मेरे को जानकारी मिली और आईसी को कैसे बाईपास करते हैं ये सारा नॉलेज मिला। तो दोस्तों, जो भी कोई आना चाहता है तो एशिया टेलीकॉम में ज़रूर आइए और कहीं जाने का ज़रूरत नहीं है। जो कोई भी कहीं जाएगा तो पछताएगा वो। तो मैं एशिया टेलीकॉम को thanks बोलना चाहता हूँ।
हाँ दोस्त, मैं हूँ छत्तीसगढ़ से, मोर जिला जशपुर छत्तीसगढ़ हवे मोर गांव है। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि जतके भी फिजूल के बात करते हैं एशिया टेलीकॉम के बारे में, वो सब सुधर जाएं। ओमन के में दम नहीं है, कुछ कह नहीं सकत हैं, कुछ कर नहीं सकत हैं, एकर खातिर ओमन बोलते और एशिया टेलीकॉम के टेलीकॉम के बदनाम करत हैं। ओमन ला समझना चाहिए, जानना चाहिए कि का बोलत हन, का कहत हन और काबर कहत हन। ओमन के में दम है तो आके हमें देखें कि का है, किसे है, किसे काम करते और का करते। भाई हमन सुबह सात बजे से ग्यारह बजे तक यहाँ झक नहीं मारत हन, यहाँ आके देखें और बैठें और एक एक चीज के नॉलेज लें। मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं मैं माइक्रोस्कोप में देखे नहीं जानत रहे और आज मैं रिवॉल्व करके आज मोबाइल चालू कर दा रहे हूँ।
तो मैं पूछना चाहता हूँ, आज तक सीपीयू रिबॉल करे?
हाँ, कर दा रहे हूँ।
चालू फोन में करे कि डेड फोन में करे?
चालू फोन में करे हूँ।
और का कहना चाहता कि आज की जो हमन के क्लास हुई से, आज हमन के circuit मॉडलिंग के बारे में जो क्लास हुई से, हमन के circuit मॉडिफाइंग के बारे में आज क्लास हुई से, ओकर बारे में तो का कहना चाहता देव सर हमन ला का लेवल में सिखाई से का चीज?
भाई ओमन के नॉलेज मैं कह नहीं सकत हूँ, ओमन के नॉलेज ला बयान नहीं कर सकत हूँ। ऐसा नॉलेज दीन है ना कि मैं का कहूँ, मोर कहे बर कोई और शब्द नहीं है मोर कर।
तो अब अभी मैं तोर से पूछना चाहता हूँ कि हमन जो आज circuit ला मॉडिफाई करे हैं ऑडियो सेक्शन के, वो circuit जो मॉडिफाई करी से सर ला ओला तैं फिर से कर लेवे बिना देखे, बिना तोला स्कीमेटिक डायग्राम की जरूरत पड़ी हो चीज?
हाँ, बिना देखे करना है भाई, नहीं पड़े भाई।
ऑडियो सेक्शन में कोनो चीज़ के कमी मिली से तोला एमडी सर जो सिखाई से वो समझ में आई से, प्रैक्टिकल बताई से कि बस खाली थ्योरी हुई से?
हाँ, प्रॉपर आगे है, थ्योरी होगी से प्रैक्टिकल होगी से सब हो गए भाई, प्रॉपर नॉलेज मिल गए मोला।
अभी हमन ला यहाँ बैठे कम से कम बारह तेरह घंटा से ऊपर हो गए है, तो तोला का लगा था कि अभी थकान हो गए है कि हमन अभी और काम करे सकते?
हाँ, हो गए है। और हमन ला अगर एक घंटा बैठे ही तो दो घंटा बैठे, पाँच घंटा बैठे, सुबह तक बैठे ही तो बैठ बैठे और तैयार है हमन।
चलो शुक्रिया, बहुत अच्छा लगे तो बात करके। आखिरी में छत्तीसगढ़ के जो हमन के जिला है ओकर नागरिक मन ला तू का मैसेज देना चाहत?
मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ, कहीं से भी देश के, चाहे कन्याकुमारी हो, चाहे DELHI हो, चाहे कलकत्ता हो, चाहे होती कहीं के भी हो, मैं ओमन ला ये कहना चाहता हूँ और मोर बात ला समझत है ता और नहीं समझी तो ओमन के मर्जी है भाई। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आए और यहाँ ज्वाइन करें और फालतू के बात मत करें। मैं यही कहना चाहता हूँ, यहाँ आए और ज्वाइन करें और देखें यहाँ के सिचुएशन किसे है और का है, आही ता तो पता चली। फालतू भी फालतू के बात करी तो वो मतलब पता नहीं चले।
ठीक है,
बस मैं अतकी कहता हूँ और कुछ नहीं कहूँ, बस अतकी कह के धन्यवाद एशिया टेलीकॉम।
नमस्ते, मेरा नाम है अतिंद्र मंडल और मैं हूँ वेस्ट बंगाल से। आज मेरा जो क्लास हुआ था बहुत अच्छा गया है। सुबह से देव सर ने बहुत अच्छा क्लास किया था। आ,
Audio section.
Audio section का क्लास मेरा बहुत अच्छा था। उसके बाद मैं थ्योरी क्लास के बाद प्रैक्टिकल करके एमडी सर के साथ एमडी सर ने सब कुछ बता दिया, आईडी वगैरह सब कुछ मालूम चल गया, कैसे कौन को कहाँ लगाना है, कैसे ट्रेस करना है, ये सब कुछ मेरे को मालूम है। तो इसलिए मैं thank you Dev sir.
नमस्कार, मैं मध्य प्रदेश से हूँ, जिला अनूपपुर से, और मैं एशिया टेलीकॉम में आज मेरा छठवां दिन है और इस छठवें दिन में मैंने आज जो हमारी क्लास थी वो ऑडियो सेक्शन की थी, जो देव सर की थी, और देव सर ने हमें जो प्रैक्टिकल समझाया वो काफ़ी इंटरेस्टिंग था। और जो हमारी ऑडियो सेक्शन की पी ए आई सी आज बाईपास करके भी मुझे देव सर ने बताया। और ऑडियो सेक्शन में जितने भी नए सेटों में जितने भी नए सेट में जो आईसी आ रही हैं आजकल, अगर वो आईसी नहीं मिलती है, उस आईसी को कैसे बाईपास करना है, आज मैंने ये जाना। तो आज हमारी ऑडियो सेक्शन और रिसीवर की क्लास थी जो हंड्रेड परसेंट पूरी हुई। और ये ऑडियो लाइन की कनेक्शन कहाँ जाती है, कौन सी सीपीयू में जाती है, पावर आईसी में जाती है, कहाँ कहाँ जाती है, सारा जानकारी आज हमें ऑडियो सेक्शन से मिला है।
वो ऑडियो पीए हो या स्मार्ट पीए हो, उसको कैसे ट्रेसिंग करना है, कहाँ पे कितने वोल्टेज चेक करना है, अगर डीएसओ हमारे पास नहीं भी होता है तो हम कैसे चेक कर पाएँ उसे।
वो आज मुझे एमडी सर ने डीएसओ से जो वेरिफिकेशन करते हैं, आज जिसके पास डीएसओ नहीं भी है, आज वो भी बाईपास करना मुझे एमडी सर ने बताया है। जो इस वायर के माध्यम से आज मैंने डीएसओ को बाईपास करके आज मैंने उस कनेक्शन को चेक किया है।
तो आपने तो डीएसओ से भी सीखे और विदाउट डी डीएसओ भी आप कर पाएंगे।
जी हाँ, आज मैंने डीएसओ से भी सीखा है और विदाउट डीएसओ से भी इस जानकारी को जाना है। ठीक है, Asia Telecom, thank you, thank you Dev Dev sir.
नमस्ते इंडिया। तो ये वीडियो देख रहे हैं साउथ से, जे एंड के से, जो वीडियो देख रहे हैं बंगाल से या कहीं से भी, अगर आप पढ़ते हैं या आप रिपेयरिंग करना चाहते हैं या आप सीखना चाहते हैं तो आप जुड़िए एशिया टेलीकॉम से। सबसे पहले हमारे वीडियो देखिए हमारे चैनल पर जाके, या फेसबुक में जाके एशिया टेलीकॉम सर्च कीजिए और लाइव वीडियो देखिए हमारे डेली क्लासेस के, या एशिया टेलीकॉम के चैनल पर जाके आप उनके वीडियो देखिए। आप पहले, मैं ये बिल्कुल नहीं कहूंगा कि आप पहले दिन ही मुझे कॉल करके एडमिशन लीजिए, आप मुझे तीन महीने तक लगातार देखिए, क्योंकि दोस्तों आप जब तक मुझे तीन महीने चार महीने देखेंगे तभी आपको आपको मुझ पर ट्रस्ट आएगा और आप फिर बोलेंगे सर यही बंदा मुझे पढ़ा सकता है। और मैं बिलीव बिलीव मी, मैं आपको तीसरे दिन में लाइव पावर, चौथे दिन में लाइव सीपीयू, ये हमारे लिए बहुत छोटी बात है। और आपको जबरदस्त आईसी मॉडिफिकेशन के साथ हम circuit करवाएंगे, जबरदस्त डैट और नेटवर्क सेक्शन, और आपको पीसीबी पीसीबी का देखने का नजरिया चेंज करेंगे और और बेहतर क्वालिटी में आपको सॉफ्टवेयर और बेहतर क्वालिटी में आपको सॉफ्टवेयर का एडवांस आपको एमएमसी यूएफएस सीखने को मिलेगा सब कुछ। और उसके बाद सबसे मेन इंपॉर्टेंट बैकअप, जिसमें आपको हमारे बैकअप एप्लीकेशन से जुड़ने का मौका मिलेगा। और ये सारी चीजें एशिया टेलीकॉम के साथ पॉसिबल है, तो आज ही कॉल कीजिए एशिया टेलीकॉम को। Thank you very much.